जय हिन दोस्तों स्वागत है आपका BKL Rounder चैनल पर दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं Magno Cup DX Cup सीरफ के बारे में पूरी जानकारी की किन लोगों को इसका इस्तेमाल करना चाहिए और किन किन समस्याओं में या इस्तेमाल की जाती है और इसको इस्तेमाल करने का तरीका क्या होता है तो आपसे अन्रोध है कि आप वीडियो को पूरा देखें जिससे कि आपको इस सीरफ और वीडियो के बारे में पूरी जानकारी बिस्तार पूरवक मिल सके तो दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं यह है Prime Mankind Company की बनाई हुई Magna Cuff DX Cuff Serum दोस्तों इसका जो साल्ट होता है वो Dextro-Methorphane Hydrochloride and Cloferamine Milet Cuff Serum यह होती है और बात करने इसके rate की तो इसका rate जो है वो 100 रुपए है इस समय जो मेरे पास है इसका और दोस्तों rate जो है वो समय के साथ कम्या ज़्यादा हो सकता है और बात करने इसमें मात्रा की तो दोस्तों इसमें Dextro-Methorphane Hydrochloride 10 mg होता है और Cloferamine Milet 4 mg होता है और दोस्तों यह Prime Mankind बहुत ही बढ़िया कंपनी है दवाईयों की बहुत ही अच्छे इसके product होते हैं और इसका इस्तिमाल जो है जिन लोगों को ज़्यादा दिनों से खांसी आ रही है सुखी खांसी बलगम नहीं आता है सुखे साम ज़्यादा खांसी या कुकुर खांसी या काली खांसी उसको कहते हैं तो ऐसे लोगों को इसका इस्तिमाल करना चाहिए डाक्टर की देखरेख और डाक्टर के परामर्स के अनुसार और दोस्तों इसकी जो डोज होती है वो 5 साल से 10 साल के जो बच्चे हैं उनको 5.5 सीरफ सुबह 5.5 सीरफ साम को पिलाने के बाद गरम पानी देना है थोड़ा सीरफ के बाद में सुखे और साम दोनों टाइम और जो लोग 10 से 18 या उससे उपर के हैं उनको 7.5 सीरफ सुबह और 7.5 सीरफ साम को मतलब 7.5 सीरफ सुबह साम पीनी चाहिए और उनको भी सीरफ पीने के बाद थोड़ा गरम पानी आधा गिलास लगभग पी लेना चाहिए और दोस्तों जब तक आप इस सीरफ का इस्तेमाल करें तब तक कोई भी ठंडी चीजों का इस्तेमाल ना करें चाहें वो कोल्ड ट्रिंक हो चाहें बर्फ हो कुलफी हो या चावल हो पालक हो उरद की दाल हो जो भी चीजें जिनकी तासीर ठंडी होती है उनका इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए जिससे कि आपको जल्दी लाब हो सके और आपकी खांसी जल्दी सही हो सके तो दोस्तों ये तो थी मैगनोकफ डी एक्स कप सीरफ के बारे में पूरी जानकारी जो मैंने आपको दी है उम्मीद करते हैं दोस्तों यह आपको हमारी जानकारी पसंद आई होगी तो दोस्तों इसके फाइदे के साथ जान लेते हैं इसके side effect के बारे में तो दोस्तों इसके side effect में patient को BP बढ़ने की समस्या हो सकती है सास फूल सकती है हाथ पैरों में चकते पढ़ सकते हैं लाल दाने निकल सकते हैं पूरे सरीर में यदि यह सीरफ reaction करेगी तो और किनी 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 लोगों को जो है कुछ लोग ऐसे होते हैं उनको लूजमोसन की समस्या भी इसके side effect होने पर हो जाती है तो दोस्तों इन में से कोई भी समस्या आपके साथ होती है तो आप इसका इस्तेमाल तुरां थी रोकर अपने डाक्टर से संपर्क करें और दोस्तों इस दवाई या किसी भी दवाई का इस्तेमाल अपनी डाक्टर की देख रेक और डाक्टर के परामर्स के अनुसार ही करें अपनी मर्जी से किसी भी दवाई का इस्तेमाल करना आपके लिए हानिकारक हो सकता है यह जो मैं दोस्तों आपको वीडियो बना के जानकारी देता हूँ यह केबल आपका नालेज बढ़ाने के लिए ना किसलिए कि आप किसी भी दवाई का इस्तेमाल अपने आप घर पर ही करने लगें यह आपके लिए हानिकारक होगा तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आज के वीडियो आपको पसंद आया होगा तो यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइक अंजूर दबादें